हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने Study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, आज फिर से झारखंड बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2021 के छात्रों के लिए तीन तीन लेटेस्ट अपडेट हैं और साथ ही साथ एक जेएसएससी High School शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 के अभ्यर्थियों के लिए भी लेटेस्ट अपडेट है। आ, साथ ही साथ इसमें हम लोग ये देखेंगे कि झारखंड बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट के वैसे छात्रों जिनका प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं हो पाया था, उनका जो रिजल्ट है वो अभी नहीं बनेगा और उसके बारे में क्या लिखा हुआ है वह भी हम लोग देखेंगे। और दोस्तों, इसमें जो सबसे पहला लेटेस्ट अपडेट हम लोग देख रहे हैं ये है कि मैट्रिक इंटर का रिजल्ट तैयार करने के फॉर्मूले को सरकार की सहमति, मतलब कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के जितने भी छात्र हैं मैट्रिक और इंटरमीडिएट के, उनका जो रिजल्ट बनाना है उसको लेकर के जो फॉर्मूला झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने तैयार किया है कुछ दिन पहले, उस पर सरकार की सहमति नहीं मिली थी। तो कल इस पर सरकार की सहमति मिल गई है और इस पर स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के जो सचिव हैं राजेश शर्मा, उन्होंने सिग्नेचर कर दिया है। और साथ ही साथ इसमें जो लिखा हुआ है, जो तीसरा सॉरी दूसरा जो अपडेट है कि शिक्षा विभाग ने जैक को भेजा पत्र। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने झारखंड एकेडमिक काउंसिल को पत्र भेजा है और इसमें क्या लिखा हुआ है कि प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दी मंजूरी। ये जो झारखंड एकेडमिक काउंसिल का जो प्रस्ताव है आपके रिजल्ट को तैयार करने को लेकर के, इस पर जो है झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी अपनी सहमति दे दी है, सिग्नेचर कर दिया है। आगे जो हम लोग देखते हैं कि 20 जुलाई तक जारी हो सकता है रिजल्ट। दोस्तों, आपका जो रिजल्ट है 20 जुलाई तक जारी हो सकता है। इससे रिलेटेड खबर मैंने इससे पहले के वीडियो में भी आपको दिया था और आप लोगों को मालूम है कि आपका रिजल्ट 20 जुलाई तक आएगा। क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डॉट्स? तो पाँच सेकेंड में डॉट नट के साथ करो उन्हें आउट। बस अपने सवाल के फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत video solution पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी का हो, CBSE, UP, Bihar, मध्य प्रदेश या अन्य स्टेट्स बोर्ड का हो, यहाँ तक कि कक्षा छः से बारहवीं IIT-JEE, NEET का सवाल हो, सभी सवालों के video solution बस पाँच सेकंड में आपको मिलेंगे डॉट नट ऐप पर। इसके साथ ही डॉट नट पर चल रही है इंडिया की number one free online video classes, वह भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है। तो आज ही जाकर इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और डॉट नट ऐप इंस्टॉल कीजिए।
साथ ही साथ जो सुप्रीम कोर्ट है उसने भी पूरे देश भर के जितने भी बोर्ड हैं, चाहे वो यूपी हो, महाराष्ट्र हो, गुजरात हो, गोवा हो या फिर झारखंड हो या फिर पश्चिम बंगाल हो, सभी बोर्डों को सख्त निर्देश दिया है कि जितने भी छात्र हैं बोर्ड परीक्षा के, उनका रिजल्ट 31 जुलाई तक हर हाल में जारी कर देना है। तो आपका रिजल्ट 31 जुलाई से पहले जारी होगा।
आगे जो हम लोग देखते हैं, इसमें जो लिखा हुआ है कि नौवीं व ग्यारहवीं, सॉरी नौवीं व ग्यारहवीं में मिले अंक के आधार पर तैयार किया जाएगा रिजल्ट। ये हम लोग भी जान रहे हैं कि आपका जो रिजल्ट तैयार होना है, क्लास टेन के छात्रों का रिजल्ट नौवीं के आधार पर तैयार होगा, जो आपने क्लास नाइन्थ में थ्योरी में एग्जाम लिखा था उस पर। और उसी तरह से बारहवीं के छात्रों का रिजल्ट क्लास इलेवन के थ्योरी में जो आपने एग्जाम लिखा था चालीस चालीस नंबर का, उसके आधार पर तैयार होगा और साथ ही साथ प्रैक्टिकल और इंटरनल के आधार पर तैयार होगा। तो ये हम लोग जान ही रहे हैं। दोस्तों, इसमें आगे हम लोग देखते हैं कि झारखंड बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट के वैसे छात्रों जिनका प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं हुआ था, नहीं दे पाए थे, उसके बारे में क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर दिया है कि विभाग ने वैसे परीक्षार्थी जिनकी प्रायोगिक परीक्षा अब तक नहीं हुई थी, उनकी प्रायोगिक परीक्षा लेने को लेकर भेजे गए प्रस्ताव पर तत्काल आगे की कार्रवाई नहीं करने को कहा है। मतलब कि उनका जो रिजल्ट है वो अभी तैयार नहीं होगा, जिनका प्रैक्टिकल नहीं हुआ है। आगे दिया है कि विभाग द्वारा जैक को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि प्रायोगिक परीक्षा लेने के संबंध में पहले आपदा प्रबंधन विभाग को प्रस्ताव भेजा जाएगा कि प्रैक्टिकल लेना है या फिर नहीं लेना है। आगे दिया है कि आपदा प्रबंधन विभाग की सहमति मिलने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी और इस संबंध में झारखंड एकेडमिक काउंसिल को अलग से पत्र भेजा जाएगा। तो ये झारखंड एकेडमिक काउंसिल को अलग से पत्र भेजेगा झारखंड का शिक्षा और साक्षरता विभाग। तो दोस्तों, ये जिन छात्रों का प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं हो पाया था उनके लिए समस्या है और जैसे ही आपके प्रैक्टिकल एग्जाम को लेने का नोटिफिकेशन झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से आएगा, स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग से अनुमति लेने के बाद, वैसे ही आप लोगों को प्रैक्टिकल दे देना है। झारखंड में लगभग 10% छात्र ऐसे हैं जिनका प्रैक्टिकल नहीं हुआ है और उसमें जो हम लोग देखते हैं, मैट्रिक में साइंस हो गया, उसी तरह से इंटरमीडिएट आर्ट्स में ज्योग्राफी और साइकोलॉजी, कॉमर्स में अकाउंटेंसी और आईपीपी, और साथ ही साथ जो साइंस में हम लोग देखते हैं उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस। तो इन सभी छात्रों को जैसे ही झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से नोटिफिकेशन आएगा प्रैक्टिकल लेने का, तो आप लोगों का जिनका प्रैक्टिकल छूटा हुआ है वे लोग प्रैक्टिकल में जरूर शामिल हों, नहीं तो आप सबों को सीधे के सीधे फेल कर दिया जाएगा। दोस्तों, इसके बाद अगला जो हम लोग लेटेस्ट अपडेट देखते हैं कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल, ये तीसरा अपडेट है, झारखंड एकेडमिक काउंसिल के जो मदरसा बोर्ड के छात्र हैं उन लोगों का विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया है। यहाँ जो हम लोग स्क्रीन में देख रहे हैं कि जैक बोर्ड छात्रों का विरोध, बिना परीक्षा मदरसा छात्रों को भी प्रमोट करे सरकार। जो मदरसा बोर्ड के छात्र होते हैं, उर्दू के छात्र, उन लोगों की मांग है कि जिस तरह से मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों को अगले क्लास में रिजल्ट दे करके प्रमोट करने की तैयारी हो रही है, उसी तरह से मदरसा बोर्ड के भी छात्रों को प्रमोट करे सरकार। तो ये आंदोलन शुरू हो गया है और इसमें जो कहा गया है कि इसके लिए रणनीति बनाई जा रही है और जब तक यह प्रक्रिया नहीं अपनाई जाएगी प्रमोट करने की, तब तक ये छात्र नहीं मानेंगे। आगे जो हम लोग देखते हैं, ये जो न्यूज है जो Jharkhand एकेडमिक काउंसिल का जो मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों का है, सिर्फ प्रभात खबर में नहीं बल्कि हिंदुस्तान में भी प्रकाशित हुआ है, जिसमें लिखा है कि जैक रिजल्ट तैयार करने की नियमावली को मंजूरी, और इसमें भी वही बातें लिखी हुई है जो मैंने अभी बताया। दोस्तों इसको हम विस्तार से बतावें तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अगर आप इस पेपर कटिंग को पाना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे इस Study 24 Jharkhand YouTube channel का जो ये व्हाट्सएप ग्रुप है उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है, उसमें जाकर के आप ग्रुप में शामिल हो सकते हैं और उस, उस ग्रुप में इस पेपर कटिंग को मैं डाल दूंगा, आप लोग पढ़ लीजिएगा। दोस्तों इसके बाद आ, एक रिक्वेस्ट है कि मैं जिस तरह से आप लोगों को हेल्प करता रहता हूं, हर छोटे बड़े अपडेट को इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाता हूं, ठीक उसी तरह से आप लोग भी अपना फर्ज अदा कीजिए और इस Study 24 Jharkhand YouTube channel को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करके रख लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। दोस्तों लास्ट में ये जो हम लोग चौथा अपडेट देख रहे हैं कि हाई स्कूल के शिक्षकों की नियुक्ति पर लगी रोक। जो भी मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र हैं आप लोग समझ लीजिए कि हाई स्कूल का शिक्षक बनने के लिए ग्रेजुएट होना चाहिए और बीएड होना चाहिए, और वो होने के बाद जब वैकेंसी निकलेगा तो अप्लाई करना होगा। और इन अभ्यर्थियों ने 2016 परीक्षा के लिए अप्लाई किया था, इनके सभी सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन भी हो गया है, लेकिन Jharkhand के जेएसएससी ने इसके नियुक्ति को अभी रोका है, क्योंकि Jharkhand नियोजन नीति को रद्द हो गया था, तो उसके बाद इन अभ्यर्थियों के नियुक्ति पर सस्पेंस बरकरार हो गया है, प्रश्न चिन्ह लग गया है और इनको अभी और इंतजार करना होगा। और यहाँ जो Jharkhand के जो ये हम लोग देख रहे हैं कि स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक हैं हर्ष मंगला, उन्होंने कल लेटर जारी करके शिक्षा विभाग के पर जो भी पदाधिकारी हैं उसको निर्देश दिया है कि अभी कुछ दिन और इंतजार करें और इन लोगों को नियुक्ति पत्र अभी नहीं दें। तो दोस्तों ये आज Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों के लिए तीन लेटेस्ट अपडेट थे और साथ ही साथ जेएसएससी के हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 के छात्रों के लिए भी था।
तो दोस्तों इसी तरह का आ, मैं अपडेट आप लोगों को देता रहता हूं और दूंगा। इसके लिए ज़रूरी है कि आप लोग इस Study 24 Jharkhand YouTube channel को सब्सक्राइब करके रख लें, इसके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you, फिर मिलेंगे, बाय बाय।